Hello friends, welcome back to my channel. चलिए आज हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया रेसिपी। जी हाँ, आज की रेसिपी हम इस छोटी सी डिब्बी से बनाकर तैयार करेंगे और ये डिब्बी हमारे बहुत ही काम आने वाली है और ये रेसिपी खाने में भी बहुत टेस्टी बनेगी। शाम की चाय के साथ आप इस नमकीन को बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे हम प्लास्टिक की डिब्बी ले लेंगे। अक्सर हमारे घर में प्लास्टिक की डिब्बी अवेलेबल होती है जिसमें हम बाज़ार से खाना मंगाते हैं, ये वही डिब्बी है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बारीक नोक वाला कोई भी गोल इस तरह की चीज़ ले लेंगे जिससे हम इसमें होल कर देंगे। सबसे पहले इसको आप अच्छी तरह से गर्म कर लें जिससे प्लास्टिक की डिब्बी में आसानी से इस तरह से होल हो जाए। तो सारी डिब्बी में हम इस तरह से होल कर लेंगे और जब थोड़ा सा ठंडा लगे तो आप इसको दोबारा गर्म कर लें और दोबारा गर्म करके इसके साथ सारी डिब्बी में इस तरह से होल कर लें। जो आप इसमें होल करेंगे छोटे या बड़े किसी भी साइज़ के बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये लीजिए, सारी डिब्बी के ऊपर यहाँ पे मैंने होल बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसके लिए अब हम बैटर तैयार करेंगे। तो बैटर तैयार करने के लिए यहाँ पे हम एक बाउल में दो बड़े चम्मच बेसन ले लेंगे और साथ इसमें हम दो चम्मच के करीब चावल का आटा डाल देंगे और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल देंगे। तो स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और पानी डाल के इसका हम घोल तैयार करेंगे। इसमें हमने जो दो चम्मच चावल का आटा डाला है, जो हम नमकीन बनाने जा रहे हैं, वो इसके साथ क्रिस्पी बनेगा और खाने में भी बहुत बढ़िया लगेगा। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसका हम घोल तैयार करते जाएंगे। तो ये लीजिए, इसका घोल तैयार हो चुका है। थोड़ा सा पानी इसमें हम और डाल देंगे। तो ये लीजिए, घोल हमारा बनकर तैयार है। ना तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। तो अब हम नमकीन बनाना शुरू करेंगे। तो उसके लिए हमने जो डिब्बी तैयार की है उसको ले लेंगे और घी हमने गर्म कर लिया है और हमने जो घोल तैयार किया है इस डिब्बी में डाल देंगे। तो दो चम्मच इसमें मैं घोल डाल रही हूँ और घोल डाल के इस तरह से हम इसको चला लेंगे ताकि जो इसमें जो घोल है वो सारा इसमें आ जाए। तो ये लीजिए, सारा घोल जो है वो कढ़ाई में चला गया है। तो इसका अब हम नमकीन तैयार करेंगे। तो दो मिनट तक इसको हम मीडियम फ्लेम पे इस तरह से कढ़ाई में चला लेंगे और जब इसमें थोड़ा सा कलर आएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया नमकीन हमारा बनकर तैयार होगा। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये लीजिए, इसके ऊपर हल्का हल्का सा गोल्डन कलर आना शुरू हो चुका है। तो आप इसको बनाते वक्त इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें मैंने कोई फूड कलर नहीं डाला। तो इसको अब मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये लीजिए, सारा नमकीन मैंने प्लेट के ऊपर निकाल लिया है और नमकीन भी हमारा बनकर तैयार हो चुका है। खाने में बहुत ही बढ़िया बना है और ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो आप भी इसको मेरे इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। होप करती हूँ वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।